कई बार हमने सुना होगा कि श्री कृष्ण तीन खंड के अधिपति थे या vasudev तीन खंड के राजा होते हैं, तो chakravarti छह खंडों के सम्राट होते हैं। तो आखिर ये तीन खंड और छह खंड क्या है, कहाँ पर है, क्या इसी भरत क्षेत्र में है, क्यों इनका इतना महत्व है, ये आज हम जानेंगे। भरत क्षेत्र के छह खंड है। वैताढ़्य पर्वत के बीच में आ जाने से भरत क्षेत्र के दो विभाग होते हैं, दक्षिणार्ध भरत और उत्तरार्ध भरत। चुल हिमवंत पर्वत के पद्मद्रह से दो नदियां गंगा सिंधु निकलकर उत्तरार्ध भरत में आती है। फिर वैताढ़्य पर्वत के नीचे से आती हुई दक्षिणार्ध भरत में प्रवाहित होती है, जिससे दोनों भरत क्षेत्रों के पुनः तीन तीन विभाग हो जाते हैं, जिससे भरत क्षेत्र के कुल छह खंड हो जाते हैं। शास्त्र में वर्णित त्रिखंडाधिपति और षटखंडाधिपति इन्हीं खंडों से संबंधित है। दक्षिणार्ध भरत के तीन खंडों के अधिपति को त्रिखंडाधिपति कहते हैं और संपूर्ण भरत क्षेत्र के छह खंडों के अधिपति को षटखंडाधिपति कहते हैं। त्रिखंडाधिपति को vasudev कहते हैं और षटखंडाधिपति को chakravarti कहते हैं। chakravarti स्वयं अतुल बली होते हैं। चौदह रत्न हजारों देवता उनकी सेवा में हाजिर रहते हैं। सामान्य राजा महाराजा को तो वे अपने आप जीत लेते हैं, परंतु विशिष्ट स्थानों को जीतने के लिए या अधिकृत करने के लिए chakravarti तेरह तेले करते हैं। तेला यानी तीन दिन का उपवास। पहला तेला करते हैं मागध तीर्थ को जीतने के लिए, दूसरा तेला करते हैं वरदाम तीर्थ को जीतने के लिए, तीसरा तेला करते हैं प्रभास तीर्थ के लिए, चौथा तेला करते हैं सिंधु नदी जीतने के लिए, पांचवा तेला करते हैं वैताढ़्य पर्वत के लिए, छठा तेला करते हैं तमिस्र गुफा के लिए, सातवां तेला करते हैं चुल हिमवंत पर्वत को जीतने के लिए, आठवां तेला करते हैं नमी विनमी विद्याधर को जीतने के लिए, नवमा तेला करते हैं गंगा नदी के लिए, दसवां तेला करते हैं खंड प्रपात गुफा के लिए, ग्यारहवां तेला करते हैं नौ निदान के लिए, तो बारहवां तेला करते हैं विनीता प्रवेश पर, तेरहवां तेला करते हैं राज्य अभिषेक के समय पर। आज जो विश्व हमें दिखाई देता है वो भरत क्षेत्र के प्रथम खंड में अवस्थित है। भरत क्षेत्र के ठीक बीचों बीच पूर्व से पश्चिम की ओर लंबा है वैताढ़्य पर्वत। ये वैताढ़्य पर्वत पूर्व से पश्चिम में लवण समुद्र को स्पर्श कर रहा है। इसके बीच में आने से भरत क्षेत्र के बराबर दो विभाग हो जाते हैं, दक्षिणार्ध भरत और उत्तरार्ध भरत।
वैताढ़्य पर्वत की लंबाई है दस हजार योजन से कुछ ज़्यादा और चौड़ाई है पचास योजन, ऊंचाई है पच्चीस योजन। वैताढ़्य पर्वत पर दो श्रेणियां हैं, विद्याधर श्रेणी और आभियोगिक देव श्रेणी। वैताढ़्य पर्वत पर दस योजन ऊपर जाने पर ये पर्वत दोनों बाजू में चौड़ाई में एक साथ दस दस योजन घट गया है, जिससे दोनों तरफ दस दस योजन की समतल भूमि बन गई है। वहाँ पर विद्याधर मनुष्यों के एक सौ दस नगर हैं। ये नगर एक श्रेणीबद्ध में बसे हुए हैं। विद्याधर मनुष्य वहाँ पर निवास करते हैं। विद्याधर श्रेणी से दस योजन ऊपर जाने पर पुनः दस दस योजन की चौड़ी समतल भूमि है। उसमें वान व्यंतर जाति के जुम्बक देवों के भवन हैं। शकेंद्र के आभियोगिक देवों के भवन भी इन श्रेणियों में है। आभियोगिक देवों के वहाँ रहने पर इन श्रेणियों को आभियोगिक देव श्रेणी कहते हैं। आभियोगिक श्रेणी से पाँच योजन ऊपर जाने पर वैताढ़्य पर्वत का शिखर आ जाता है। उस पर नौ कूट और वैताढ़्य देव का आवास है। वैताढ़्य पर्वत में दो गुफाएं हैं। सिंधु नदी के तट पर तमिस्रा गुफा और गंगा नदी के पश्चिम तट पर खंड प्रपात गुफा। ये गुफाएं आठ योजन ऊंची, बारह योजन चौड़ी और पच्चीस योजन लंबी है। इन गुफाओं में उन्मग्न जला और निमग्न जला नाम की दो नदियां हैं। दक्षिण से उत्तर भारत की ओर जाता चक्रवर्ती इस गुफा में प्रवेश करता है और एक एक योजन के अंतर पर कांकनी रत्न के द्वारा मंडल बनाकर इस गुफा का अंधकार नष्ट करता है। वैताढ़्य पर्वत का मालिक वैताढ़्य गिरि कुमार नामक वान व्यंतर जाति का महर्धिक देव है, जिसकी एक पल्योपम की स्थिति है। खंड प्रपात और तमिस्र गुफा, ये दोनों गुफाएं वैताढ़्य पर्वत के मूल भाग में स्थित है। खंड प्रपात गुफा पूर्व की ओर और तमिस्र गुफा पश्चिम की ओर स्थित है। इनमें उत्तर और दक्षिण की तरफ दो दरवाजे हैं। चक्रवर्ती दक्षिणार्ध भरत क्षेत्र से तमिस्र गुफा में प्रवेश करते हैं और उत्तरार्ध भरत क्षेत्र से पुनः खंड प्रपात गुफा में प्रवेश करके वापस आते हैं। गुफा के अंदर का अंधकार मिटाने के लिए कांकनी रत्न से गुफा के पूर्वी और पश्चिमी दीवारों पर एक एक योजन के अंतर से उनपचास मंडल बनाते हैं। जम्बूद्वीप के बाहर चारों तरफ गोलाकार परकोटा है, जिसमें चार दरवाजे चारों दिशाओं में रहे रहे हुए हैं। उन दरवाजों के नीचे से लवण समुद्र का पानी निरंतर जम्बूद्वीप में आ रहा है। साथ ही जगती में बने हुए छोटे छोटे नालों से भी पानी अंदर आ रहा है। उसी पानी ने समुद्र का रूप ले लिया है, जिसे हम प्रशांत महासागर, हिंद महासागर, बंगाल की खाड़ी आदि के नाम से जानते और पुकारते हैं। शेष पांच खंडों में अनार्य मलेच्छ जाति के मनुष्य निवास करते हैं। आर्य जाति के मनुष्य प्रथम खंड में ही रहते हैं, लेकिन प्रथम खंड में भी सभी आर्य देश नहीं है, मात्र 25 देश आर्य है, शेष सारे अनार्य देश हैं। तो ये थी छह खंडों से संबंधित संक्षिप्त जानकारी। आज का प्रश्न है कि एक चक्रवर्ती में कितने शुभ लक्षण होते हैं, कमेंट में बताएं। वीडियो पसंद आया तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करें।